आपने कभी सोचा है इद के दिन सिर्फ बकरे को ही क्यों काटा जाता है मुर्गे को क्यों नहीं अल्ला और भगवान के लिए इंसान और जानबर एक समान है फिर कैसे वो किसी मासूम जानबर की कुर्बानी मांग सकते हैं तो फिर ऐसा क्या रहस है जिस बज़े से इद के दिन सिर्फ बकरों को ही काटा जाता है मुर्गोई को या सूवर को क्यों नहीं काटा जाता इस रहस को जानने के लिए सबसे पहले कमेंट पर क्लिक रहे हैं या आपको पता है तो हमें कमेंट करके बताएं